अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी टिप्स लेके आई हूँ। देखिए, बहुत से लोग ये तरीका सर्च करते हैं नेट पे कि वो अच्छी मुलायम और फूली हुई roti kaise बनाएं। तो आज की वीडियो बहुत ही ख़ास है क्योंकि आज हम roti जो है वो तवे पे नहीं बनाने वाले हैं बल्कि कुकर में बनाने वाले हैं। वजह मैं आपको आगे बताऊंगी। तो सबसे पहले देखिए आटा किस तरह से गूंदना है वो मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे आपको जितना भी आटा चाहिए वो ले लेना है। उसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आटे को अच्छी तरीके से गूंदेंगे। अब एक गलती कभी मत करिएगा कि एक साथ ढेर सारा पानी डाल दीजिएगा, उससे क्या होगा कि आटे में लम्स आ जाते हैं, आटा उतने अच्छे तरीके से गुथता नहीं है। थोड़ा-थोड़ा पानी करके जब आप गूंदते हैं तो बहुत ही अच्छे तरीके से सॉफ्ट डो फटाफट बन के तैयार हो जाता है। जैसे कि बहुत से लोग बताते हैं आटे वगैरह को रेस्ट पे रखने के लिए, तो ऐसा कुछ नहीं करना है, हमें रेस्ट वगैरह पे नहीं रखना है क्योंकि इतना टाइम किसी के पास नहीं रहता है कि एक ही काम में चार घंटे लगे रहो। फटाफट हमें सारे काम करने रहते हैं। तो थोड़ा ही थोड़ा पानी लेके हम गूंदेंगे आटे को, और आटे को बहुत सॉफ्ट या बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं रखना है। तो आपकी फैमिली में कोई बड़ा मेंबर तो होगा ही जो आटे की कंसिस्टेंसी जैसे रखता होगा, आप उससे पूछ सकते हो और वैसे ही रखनी है। आटे को मैंने पाँच से दस मिनट ही गूंदा है और ये बिल्कुल सॉफ्ट और चिकना आटा बनके तैयार हो गया है। तो जब इस तरह से आटे में चिकनाहट आ जाए और सॉफ्ट अच्छे से हो जाए क्रीमी तरह, तब आप समझ जाइए आटा परफेक्टली गूंद गया है। अब यहाँ पे roti आपके घर में जिस साइज़ को बनती हो उसी साइज़ की लोई लेनी है। आज मैं छोटी-छोटी रोटियाँ बनाने वाली हूँ तो छोटी-छोटी ही लोई ले रही हूँ, ठीक है। लोई लेने के बाद इसको इस तरह से हाथ से प्रेस करना है, सूखे आटे में रखना है और अच्छे से परथन लगाना है। बहुत से लोग होते हैं कहते हैं आपने परथन ज़्यादा लगाया, तो कम परथन मतलब ये कम सूखा आटा लगा के roti नहीं बेलने वाले, बेलने वाला है क्योंकि ये फिर बेलन में चिपक जाएगा। और बिगनर्स को तो शुरू में बहुत ही परथन लगाने की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि उनको अभी उतना नॉलेज नहीं रहती है। तो ये हमने roti बेल लिया है। जब मैंने roti बेलना शुरू किया था तभी मैंने कुकर को मीडियम फ्लेम पे रख दिया था गर्म होने के लिए। तो ये कुकर गर्म हो गया है। अगर आप तवे पे roti बना रहे हो तो आप तवा भी रख सकते हो roti बेलने से पहले। जब कुकर अच्छे से गर्म हो जाएगा तो मीडियम टू हाई फ्लेम ही रखना है। roti को हम इसमें डाल देंगे। तो आज हम कुकर में roti इसलिए बना रहे हैं क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि हमें जब दो से तीन रोटियां बनानी रहती हैं ना, तो हम मोटे तवे को हीट करते हैं तो उसमें जितना गैस खर्चा होता है उससे हमें बचाने के लिए, मतलब गैस की बचत करने के लिए, जब हम कुकर का यूज़ करने जा ही रहे होते हैं तो कुकर को आप इस तरह से हीट करें। अगर दो तीन roti बनानी है तो दो तीन roti उसमें बना लीजिए। उसके बाद कुकर में अगर आपको दाल बनाना है, सब्जी बनाना है, चावल बनाना है, आप बना सकते हो। इससे जो हीट बर्बाद होगा तवे पे वो टोटल हीट आ जाएगा कुकर पे, हमें एक्स्ट्रा हीट नहीं करना पड़ेगा। तो ये एक बहुत बड़ा तरीका है, हम मतलब बहुत अच्छा तरीका है गैस को बचाने का।
बहुत ही आराम से हमें यहाँ पे रोटियों को बेल लेना है, ज़रा भी इधर उधर ध्यान नहीं करना है, वरना ये जो साइड्स है ना कुकर के, अगर ये हाथ में टच हो जाएगा तो आप जल सकते हो। अब देखिए दूसरा फ़ायदा क्या है, अगर आप कहीं बाहर जा रहे हो एक दो दिन के लिए, जैसे अक्सर होता है लोग कहीं ना कहीं ऐसी जगह निकलते हैं जहाँ पे बर्तन वगैरह की सुविधा नहीं रहती है, तो उस कंडीशन में आप या रिलेटिव्स के घर जाने की बात नहीं कर रही, उसके अलावा आप जब कहीं जाते हैं तब आप कुकर वग, एक कुकर मतलब आप रख लोगे तो आपका उसमें कई काम हो जाएगा। इस तरह से उसमें रोटी भी बन जाएगी, उसमें आप चावल बनाना चाहोगे चावल भी बन जाएगा, उसमें आप अगर मतलब दाल सब्ज़ी कुछ भी बनाना चाहोगे तो वो भी बन जाएगा। तो एक कुकर से ढेर सारा काम हो सकता है। तो देखा आपने, एक बर्तन ले जाने का झंझट नहीं पड़ेगा ज़्यादा और दूसरा गैस भी बहुत बचेगा। तो फ्लेम मैंने आपको बता दिया है, मीडियम टू हाई रखना है। उसके बाद जब रोटी को डाल देंगे तो आपने देखा ही मैंने कुछ सेकंड बाद इसको पलटा है, कम से कम पाँच से छः सेकंड के बाद हम इसको फ्लिप कर देंगे दूसरे साइड से। फिर इस तरह से कपड़े के हेल्प से इसको फ्राई कर सॉरी सेक लेंगे, फ्राई नहीं करना है। उसके बाद जब ये नीचे का हिस्सा अच्छे से सेक उठेगा उसके बाद हमें इसको पलटना है। तो कपड़े की हेल्प से मैं बहुत ही अच्छे तरीके से हल्के हाथों से प्रेस करके इसको देखिए अच्छे से मैंने एक तरफ से सेक लिया है और अब इसको मैंने पलट लिया है और इधर भी वैसे ही मैं सेक लूँगी। मेरी ये रोटी पक्का फूल जाती है, लेकिन इसका एयर कहीं ना कहीं से लीक हो गया जिसके वजह से ये रोटी फूली नहीं, वरना आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट गोल है और बहुत ही अच्छे तरीके से सिक गई है, कहीं से भी कच्ची नहीं है। अब रोटी देर तक मुलायम कैसे रहे उसके लिए आपको क्या करना है, जब भी आप रोटी को निकालो एक कॉटन कपड़े में रख के कैसरोल में रख दो, जो रोटी का डब्बा होता है, नहीं है तो एयर टाइट बॉक्स अगर हो जिसमें हवा ना घुसती हो उसमें रख दो। और गोल रोटी बनाने का तरीका वही है, जैसे मैथ्स की बहुत सारी प्रैक्टिस के बाद मैथ्स में आप अच्छे हो सकते हो, वैसे रोटी में प्रैक्टिस के बाद ही आपकी गोल रोटी बनेगी। तो आज के लिए बस इतना ही, जल्द मिलती हूँ आप लोगों से एक और नई वीडियो के साथ। ऐसे ही आप लोग अपना साथ बनाए रखिएगा और ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।